ये मुझे पूछ रहे हैं कि जो थ्रेट है या जो चैलेंज है वो कितना संगीन है या कितना बड़ा है, तो मैं और जगह में भी ये कहा हूँ कि सारे के सारा जो चैलेंज है पार से आ रहा है और उन लोगों ने एक फैसला लिया है कि उनका कामकाज ख़त्म होने को जा रहा था या उनको काफ़ी धक्का कश्मीर में पहुंचा है, तो अब वो जो जिनका धंधा पानी इससे चालू था तो वो कैसे इतना आसानी से छोड़ देंगे। तो वो ठेकेदार बैठे हुए हैं पार, तो इन्होंने अपने हिसाब से इसको ज़िंदा रखने के लिए अपनी ठेकेदारी को ज़िंदा रखने के लिए भेजेंगे। अब जैसे हम देख रहे हैं कि ये तादाद में बहुत ज़्यादा नहीं है, तो चूहे की तरह हैं तो पर है इस तरीके से कि बंदूक है और निहत्थे लोगों के सामने आ, मतलब वो उनको मौका मिल जाता है। अब हम पूरी आवाम के साथ, आपने जैसे देखा यहाँ पे जिस तरीके से इंफॉर्मेशन फ्लो कर रहा है, हमारी विलेज डिफेंस ग्रुप है, हमारे एस पी ओज हैं, हमारे फोर्स है, हमारे सी आर पी एफ है, आर्मी है, तो ये इसके सामने कहाँ ये टिकेंगे। ये आठ दस साल कोशिश करे थे इन्होंने इस तरीके से अफरा तफरी मचाने के लिए पुराने जो डेप्थ इलाके में, ये हमारा बॉर्डर इलाका है। गुजारिश ये है आवाम से कि इंफॉर्मेशन फ्लो ज़रूर जारी रहे, पर हम एक अंग्रेजी में एक लफ्ज़ कहते हैं कि माने फॉल्स फ्लैग हो जाता है, मतलब कई बार इंफॉर्मेशन में आप, हाँ मतलब हम डर के मारे कई बार होता है तो उसको परखें, क्योंकि नफरी उतनी होती है, फिर हम जहाँ पे होना चाहिए वहीं होना चाहिए हमें। तो ये एक है, पर इसके बावजूद भी हम जो भी इंफॉर्मेशन आता है, आपने देखा होगा एस एस पी साहब को, एस एस पी साहब को, डी आई जी साहब को, कि यहाँ पे हर छोटे बड़े इंफॉर्मेशन पर हम रिस्पॉन्ड करते हैं। हमको ऊपर से भी इसी तरीके से इंस्ट्रक्शन हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दिल्ली से कि साहब हम और मजबूत करेंगे अपने टीमों को, गाड़ियों में, नाइट विजन डिवाइस में, वेपन में, ट्रेनिंग में, और हम इनको चुन चुन के मार डालेंगे।
Micro satellite micro micro satellite कितना बड़ा खतरा देखते हैं सर?
कितने
माइक्रो सैटेलाइट
यूएवी, हाँ, जो उनसे पकड़े गए हैं दो दो बताए जा रहे हैं तादाद जी, वो इस्तेमाल कर रहे हैं कुछ सर तादाद में
ना, इस तरीके का कुछ ऐसा खबर नहीं है। नहीं नहीं, ऐसा कुछ खबर नहीं है।
कितने आतंकी सर घुसपैठ कर चुके हैं?
कितने नंबर्स हो सकते हैं सर?
ड्रोन्स, ड्रोन्स तो, ड्रोन्स का तो थ्रेट जारी है, जारी है।
ट्रेंड कहीं ना कहीं सर उन्होंने चेंज किया है, अब निहत्थे लोगों को निशाना बनाया जा रहा है।
कितने आतंकी जो है घुसपैठ कर चुके हैं सर?
हाँ जी,
निहत्थे लोगों को अब निशाना, ट्रेंड उनका चेंज है, तो क्या
हाँ हाँ हाँ, उसका भी देखिए ये एक जंग है, है? हमको मानना पड़ेगा, हमको मानना पड़ेगा इस बात का कि एक जंग हम पर थोप दिया जा रहा है। हर जंग में माने दुश्मन ने कोशिश करेगा नुकसान करने के लिए, और हमारा टैक्टिक्स और स्ट्रेटेजी रहेगी कि उसको नुकसान को कम करते हुए उनको नास्तो नाबूद कर देना है।
बिना पनाह बिना
सर कितने आतंकी जो
तो
पनाह के सर ये काम नहीं हो रहा है, पास है क्या देखते हैं बिना उन
अंदर घुसपैठ कर चुके हैं?
रही बात जहाँ की पनाह, पनाह वाली बात है, हमने और जगह पे भी कहा है कि जो चंद गिने चुने लोग होंगे हम उनको आ, कुचल देंगे, हम उनको मसल देंगे, हम आ, ऐसे आ, शक्ति से पेश आएंगे कि नमूना बनाएंगे उनका कि और भी जो लोग इस तरीके सोचेंगे भी तो फिर कांपेंगे।
लोगों के लिए क्या मैसेज है?